असलानेकुम नाजरीन, गुड आफ्टनून, वेलकम टू फूद डाइरीज, मैं हुजारनक सिद्व, आपके सामने हाजर एक और ने एपिसोड के साथ, मज़दार रेसिपीस के साथ, कल जो हमने बनाया था, नो बेक चॉकलेट केक, वो रेडी है, और जो हमने अपल आमन टा बगेर वाला नो बेक, इसमें बेकिंग इन्वाल्व दी नहीं है, और टार्ट भी देख लिजेगा, उसके सॉस के साथ मैंने आ रखा है, अब इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी, और जब शो खतम होगा ना, तब हम इसको डेकोरेट करेंगे, और तब मैं इसको आपको बना सकते हैं, उसी तरह इसी रेसिपी से लेमन के साथ बनाएए, पूरा साल तो औरेंज इस नहीं होते हैं, तो वो लेमन बार्स बनाएए, इसी रेसिपी से, और एक और नो बेक, पाइनापल चीज केक बनाएंगे, बहुत ही आसान जो हम ग्लासिज में सेट करेंगे, ठी सारी चीजों को हमने मिक्स कर देना है, सुमेदा, चीनी, थोड़ा सा नमक, और मखन, अब इसको मिक्स करके आपने किसी डिश में निकालना है, जिसमें आप इसको बेक करेंगे, अठारा मिनिट, एक सासी डिग्री सेंटिक्रेट पर, यहां बिछा देंगे, पूरा इसका बेस बेक होगा, उसके बाद यह फिलिंग इसके उपर जाएगी, घरम-घरम के उपर दालनी है, फिर इसको दुबारा बेक करिएगा, और इसी रेसिपी से आप लेमन बार्स बना सकते हैं, आदा कप लेमन जूस डाल के, ठीक है? चीनी, नमक, मैदा और मक्खन जब क्रम्बली इस तरह का स्टेज हो जाए, तो बस बीटर बन कर दीजेगा, हाथ से इसको नहीं गूंदिएगा, ओके? क्रीज करने की जरूरत नहीं है, प्रेस डाउन करिये इस तरह, आज हमारे शो पे सवाल भी है, क्योंकि हम दे रहे हैं, आज इनिक्स की तरफ से डिलक्स केटल, तो आपने मुझे बताना है, चार्च है, कोई भी ड्राइफ रूट्स के नाम, ठीक है, मसाला FD लिखेगा, अपना नाम, शेहर का नाम, NIC कार्ड नमबर जरूर लिखेगा, इक्वल कर दीजेगा, ताके कहीं से मोटा, कहीं से पतला ना हो, और इसको प्रेस डाउन करना बहुत जरूरी है, मैं भारी बोल क्यों उठाया है हाथ में, यहां रख देती हैं उसको, और इसको आपने प्रेस डाउन करके, फिर इसको बेक करने रख देना है, ठीक है, कहीं से आपको लगे उंचा नीचा है तो वो देख लीजेगा प्रीज पायरेक्स का डिश रेक्टैंगल या स्क्वेर या इस तरह का कुछ बड़ा दिश ले लीजेगा चलिए यह हो गया इसको आवन में डालते हैं इसको होने देते हैं बेक साइडों से गोल्डन हो जाएगा तो निकाल देंगे अब एक और बोल ले लेते हैं जिसमें हम यह सारे अज़ा डाल देंगे लेकिन मुझे बीटर धुलवाना है तो चीनी है मैदा है नमक है बेकिंग पाउडर है और इंज का छिलका है और इंज एसंस मुझे कहीं मिलानी तुमे वनिला एसंस ले आई और इंज का जूस ताजा लीजेगा चार अदद अंडे हैं यह सारी चीजे इसमें जाएंगी इसको हम बीट करेंगे और फिर वो निकलेगा अबन में से तो फिर हम इसके उपर यह आइसिंग शुगर चेंगे नेक्स रेसिपी अगैन तू स्टेप्स है इसके जिसमें हम विपी विप क्रीम इस्तेमाल करेंगे और वह है नो बेक पाइनापल चीज के क्यानी कि ऐसा चीज के पाइनापल का जिसमें बिल्क के लेज हैं डाक चॉकलेट हैं कल छो मैं बनाया था कल चॉकलेट चॉकलेट इसके उपर फिर मैं यह वाइट वाले चॉकलेशी सिप्स ही इसमाल करोंगी तो ऐसे करते हैंम एक देले लिए ब्रेक से हम आएंगे तु फिर जरा मैं यहां यह यह भी दो दूनगी अपने बी जड़ी लिखिएगा अपना नाम, शेर का नाम, NIC कार्ड नंबर ज़रू लिखिएगा, टेक रब्रेक और मैं बना चुकी हूँ, और अरेंज बार्स का बेस जो अवन में जा चुका है, ठीक है, अठारा से बीस मिनिट उसको लगेंगे, 180 डिग्रीज पे, लिकिन मैंने, चीटिंग करने के लिए, 190 डिग्रीज कर दिया है, आप नहीं करिएगा, इसलिए कि मेरे पास टाइम कम है, जल्दी से बेस बेक हो जाए, उसके उपर फिर ये औरेंज वाला हम डालेंगे, फिलिंग और फिर दुबारा हमें बेक करना है, ठीक है, आचा जी चलिए, चार अदद अंडे इसमें चले गए, हमेशा अंडों को अलग बोल में तोडते हैं, बहुत सारे लोग ये मिस्टे करते हैं, बहुत सकते हैं, चारे झाठब करें हमेशा दे कि पिसी हुई चीनी यूज करियेगा प्रीज चारद अंडे सवा कप चीनी हैं सवा से रेड़ कप चीनी लीजिएगा अगर आप लेमन से बना रहे हैं तो चीनी शायद आपको चाहिए होगी बढ़ना बहुत खटा हो जाता है मैंने क्या किया है मैं यूज कर रही हूं और इ और इतों अबी सीजन में हैं सो मैडा इसमें जाएगा टेबल स्पून जितना और उरेंज जूस और इंज का चिलका और इंजुस चान के लिजिएगा अथ्रेश को दूस को यहें और इंज का चिलका यानि कि जेस्ट चोटे ग्रेटर के साथ अपकर दीजेगा ये पिछले साल के और जिसका मैंने फ्रीज करके रखा था देखें कालर कराब नी हुआ थोड़ा सा नमक बहुत थोड़ा सा नमक और वेनिला एसंस या फिर और इसंस अगर इसमें आप रंग डालना चाहरे हैं आप डाल सकते हैं मैं नहीं डाल रही हो के जी सब कुछ हो गया अब बीच क निकले गा वेसिसका उस पे हम कर देंगे इसको डाल देंगे वापस बेक कर देंगे तो क्रस्ट के लिए इसके बेस के ने एक कप फिकान सॉल्ट इप मखण लिया था दो कप मैदा था आदा कप पिसीवी सुफए चीनी थी और बहुत थोड़ा सा नमक था फिलिंग के करके हम रख लेते हैं पस ठीक है यह हो गया अब आते है हमारे नेक्स रेसिपी की तरफ और नो बेग पाइनापल चीज के बहुत ही मज़दार सा इसको में यहां पीशे कर देते हूं अच्छा नाओ बिस्कित चाहिए मुझे आप इसमें बिस्कित डाल दीजिए आप इसका चूरा कर दीजे पुरा कि पुरा कर दीजे किक अक्तार दीजे पुरा कर दीज़Et आपल्ट स्टर्वारओ कित चूरा कर दीजे कॉल्ट Comesिव कर दो कर दो कि इसमें हमने क्या क्या चीजें मिक्स करनी है वो भी मैं आपको बताती चलती हूं मक्षन है और चीनी है तो थोड़ा सा मक्षन थोड़ी सी चीनी को करना च्वाले बिस्किट्स ले सकते हैं उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है मैं इसको थोड़ा सा पिगला दूँ फिर डालते हैं मेल्टिट मक्षन कि कुश्बू आ रही है पूरा मक्षन गया इसमें देखें आप वाइटी होगा परजाना है पिंडी से उन से बात करते हैं हलो असलाम अलेकूम जी वालेकूम असलाम क्या हाल हैं अल्ला का शुकर है आप सिनाए मैं ठीक हूं आपके सामने फर्माइए बहुत अच्छी रेस्टीज बनावी हैं आप और यह जो कल आपने नो बेक केक बनाया था ना किसी के पास दूसरे अवन तो यह बहुत फाइदे मंचीज आपने बगाई बहुत आसान है बनाईएगा आज का भी अवन के बगैर वाला चीजकेक है और आटी ओ लाइन कट गई अब मेरे पास ग्लासिस हैं उसके अंदर हमने इसको क्या क्या चीजें पिसीवी चीनी हैं बिस्कित्स हैं और मक्कन है विगला हुआ उसका ये क्रम जो हो जाएगा वो ग्लासिस में किसी डिश में आपको निकालना है अच्छा दूद है मेरे पास यहां उसे में हम डालेंगे जय्लेटन पाउडरा और उसको छोड़ देंगे लूय होने um के लिए थोड़ा सा अब्सौन कर देगा सारे के सारिये जयलेटन पउड़र पुर यह दूद अब्सौन कड़ेगा उसके बाद तेम नेक्स्टेप करेंगे तब तक मैं सा क्रीम बना लू डालने क्रीम के अंदर, लमन जूस की यह लमन है ठीक है, और आप चमचा चना लीजिए जैसको छोड दीजिए, यह विप करके रखी है वो डेकरेशन के लिए चीजे है और यह क्रीम चीज है, यह हाँ यह तब तक कर लेते हैं ज़राचीज़े ज़रा समेट लो एक तरफ कर सारी चीज़े, so that I am also easily, पाइनापल को देखे, छॉप कर दिया है, छॉप कर दे, छॉप कर दे, ब्लेंड कर दे, whatever you like, okay? अच्छा, अब ये चीज़े भी हटा देते हैं, और यहाँ एक फ्राइंग पान लेके, डेकोरेशन के लिए, मुझे चाहिए, टोस्टेट कोकनाट, so, थोड़ा सा खोपरा लीजिए, इसको हलकी आँच पे, टोस्ट कर दीजिए, ताके वो, गोल्डन हो जाए, और बहुत मज़िदार सा, क्रणची सा फ्लेवर भी आए, जो बिस्किट्स मैंने कल डाले थे, हमारे चॉक्रेट वाले नो बेक केक में, वो कोकनाट वाले, वो भी आप इस्तमाल कर सकते हैं, क्यूंकि पाइनापल और कोकनाट का बहुत अच्छा कॉमिनेशन रहता है, जब यह अच्छा सा टोस्ट हो जाए, ब्राउन हो जाए, तो ठंडा करिएगा, फिर इस्तमाल करिएगा, निकाल दीजेगा, पैन में से, पैन में नी छोड़िएगा, ब्राउन हो जाएगा, जल जाएगा, यहां जब आपको लगे के दूद पूरा जाजब हो गया है, तब आप बहुत ही हल्की आँच पे जलेटन को घरम करेंगे, दूद के साथ, कोई भी लिकविट के साथ, पानी हो, दूद हो, वो आप करिएगा, और उसके बाद फिर आप उसको इस्तमाल करिएगा, थोड़ा पाइनापल्स है, वेनिला एसंस है, क्रीम है, और उपर डेकोरेशन के लिए यह टोस्टेट कोकनट है, और यह देखें, यह हो भी गया, अब इसको फॉरम से पेशतर मैं निकाल दूँगी, बिफॉर यह जल जाए, इनर प्लेट, यह हम डेकोरेशन में यूस करेंगे, और इसको इस पाइनापल के चीजकेक को वो करेंगे, सजाएंगे, अच्छा, आपके पास टाइम हो, तो आप इसको बना के, नेक्स दे सर्फ कर यह गा, मैं आज आपको ग्लासेज में इसलिए, सर्फ कर रही हूँ, बिकॉस आपको सामझनी आएगा, यह बहुत सारा क्लीन और मुझे इसको भी चेक करना है, if this is done, yes, it's done, अब मैं एक काम करती हूँ, इसको मैं यही निकाल के हूँ, प्लीज, if you don't mind, यहाँ, ताके मैं वो लाके पॉर कर दूँ इसके उपर, यह देखा, आपने, साइडों से गोल्डन हुआ है, हलका सा बीच में से थोड़ा सा, ज मैं गॉट, सुभारी अब बोल है, यह, इसके उपर आपने डालना है, पूरा का पूरा, स्पैचुला मैं ले लूँ यहां से, चीनी नीचे बैठ जाती है, वरना, और वैसे अब भी इसको फॉरण हम दुबारा आवन में रख देते हैं, बेक होने के लिए, ठीक है, समझ आ गई, अब यह काफी सारा क्लीन अप करना है मुझी, हाँ, वहम ब्रेक में करेंगे, मैं इसको रख दूँ और हम ब्रेक की तरफ चलते हैं, आपने अगर जीतना है एनिक्स की तरफ से कैटल, तो जल्दी से 888-1 पर मुझे बताईए, ट्राइफूट्स के नाम, मसाला FD लिखिएगा अपना नाम, शहर का नाम, NIC Card Number जरूरू लिखिएगा, ट्राइफूट्स की तरफ लिखिएगा, पिगले नहीं, तो इसको छान के डालना बहुत जरूरी है, अब हम क्या करेंगे, आज आते हैं हमारे फिलिंग की तरफ, और इंज बार्स हमारे अवन में बेक हो रहे हैं, यह है क्रीम चीज, या अपनी क्रीम चीज, टब वाला इस्तमाल करना है, और इसको रख दीजिए एक बोल में, उसमें हम डालेंगे चीनी, ठीक है, फिर हम इसमें डालेंगे बहुत थोड़ा सा नमक, बहुत थोड़ा सा, ठीक है, फिर इसमें पाइनापल एसंस या वेनिला एसंस जाएगा, आप कोकनाट एसंस भी डाल सकते हैं, फिर जो सा क्रीम बनाया था, यह देखें, इस कंजिस्टेंसी ऐसी हो जाती है, पीज घबराईएगा नी कि क्रीम फट गया है, हम फटी होई क्रीम ही चाहिए, यह पाइगा, इस पैचिला से निकाल ये, बोल में से चीजों को जाया नहीं करिये, यह निकला, और चमच में से भी निकाल दीजिए, ग्लासेज दिखाईए, जो हमने चीनी, बिसकित का क्रम और पिगला हुआ मक्षन मिक्स किया था, वो मैंने ग्लासेज में, क्वाटर ग्व अलेकूम जी, वालेकूम असलाम, क्या हाल हैं, फर्माइए, ग्लाका शुकुर, आपका क्या हाल हैं, मैं ठीक हूँ, आपके सामने जी, बोलें, आपका शुक्त अच्छा जी, बहुत शुक्रिया, थांक यू, आज आपके स्वाल का जवाब देना चाँगा, जी जरूर, ब बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच थैंक यू अच्छी इसमें हम पाइनापल भी डालेंगे क्रश किया हुए हमें चाहिए तो अगर साथ मिक्स भी हो जाएं तो नो प्रॉब्लम ठीक है और ये जब सब कुछ मिक्स हो जाएगा विपी विप का क्रीम और जेलेटन दूब जेलेटन को थोड़ा सा थंडा करके इस्तमाल करेंगे ठीक है गरम गरम नहीं डाल दीजेगा अपने देखा इसमें अंडे भी नहीं है और ना ही इसमें कोई बेकिंग इन्वाल्ट है मेक शूर के आप चाने वक्या होगा जेलेटन के पीसिस इसमें रह जाएंगे जब ये जमेंगा तो ऐसे लगेगा कि जेलेटन रबर बैंड लग रहा है मूह में सिरिएसली रबर बैंड वाला गंदा सा टेस्ट आएगा मूह में सो प्लीज इसको चान के यूज करिएगा यह देखें चान लिया मैंने इसको और अब हम इसमें डालेंगे सब चीजे हटा देते हैं विविविव की क्रीम फिर सिंगारे की सबजी सिखाऊंगी आज तो बहुत सारा काम है बहुत सारे रेसिपीज हैं देखिएगा बनाईएगा ट्राय करिएगा सीजन में हैं तब त तरह के होते हैं बॉल करके चील के फिर में लेके आई हूं ताके टाइम बच जाए उससे दो मिनिट वाली सब्सी बनेगी आच्छा जी वेपी वेप क्रीम देखें इसकी कंजिस्टेंसी कितना अच्छा यह विप होता है शेप भी इसका बरकरार रहता है पाइपिंग वग सब्सक्राइब निकाल यह और इस ग्लासे में डाल दीजिए और फिर फ्रिज में रख दीजिए चार शे घंटे तो इसको दीजिए गा या फिर ओवर नाइट भी उसकर यह कि करिए ठीक है इस बड़ा सा चमच लेके नहीं सारी जीजना चली गई है इसमें ठीक है अब इसको लगेगा कि यह सेट नहीं है इसको टाइम लगेगा सैठोने दीजिए का पैनापल मैं दुए आ ट्रॉच लिखें है लेकिन मैं आ इसे ही में चॉप करके सारे किसरे भीक्स कर दिये के नजर भी नहीं रहें इस्नामबाद से लिजवान है उनसे बात करते हैं जी हलो हलो जी वाले कुम असलाम क्या हाल है मैं ठीक हूं शुक्रिया जी फरमाईए अवाज बहुत कम आरही है मुझे आपके आवाज आरही है फरमाईए अच्छा में पुग्णाम आपका बोट शोग से देखना हूं माशलापका अरी रस्पी अच्छी होती है तैंक यू बहुत श अच्छी रस्पी जोनमेहार काई ना भी मेले तुम्हार यूटूब से डाउनलोड गया लेता हूं ओके ठीक है और कुछ आपके सौल का जाओ बेना चाहूंगा जी जरूर चलबोजे बदां पिस्ता मुंकली आखरोट मेवा काजू ओके ठीक है नोट कर दिया जवाब बह कि अच्छी तरीके से भी आप डेकोरेट कर लीजे है आप इसमें टोस्टिर गोकनट गवाइट है से डाल दीजे बहुत मज़ेका आपका पैनापल चीजकेक रेडी हो गया ग्लासेज में मैंने बनाया है आप इसको बनाये किसी तिन में किसी और डिश में किसी भी चीज में हावेवर यू वांट तो इट लेकिन ट्राइपने एक जरुरर करना एं पास अंगर नहीं दालना इस पसंद नहीं है बच्चे नहीं काता है तो नहीं डालियेगा चलिए यह भी हमारी रेसिपी आज की हो गई यह सेट भी थोड़ी दिर में हो जाएगी और अब हम आते हैं सिंगारे की सबजी और कल वाला जो चॉकलेट थो बेक चीजकेक था ना उसको रेकॉरेट करने के लिए चले वो रेकॉरेट कर लेता हैं ये भी हो गया अब बनाईएगा चीजें ठीक है अगले हफ़ते में आऊ तो जरूर बताईएगा अचा जी ये है जनाब चैरी जरी बिस्केट्स बिस्केट्स आपको जिस तरहां भी रखने हो however, you want to use these biscuits just put the biscuits like this or cherries करेंगे तो आपको समझ आएगा कि मैंने क्या बनाया था ठीक है चलिए जी आज तो टेबल हमारा तच्वुट भरा भरा लगेगा oh yeah इसकी कुश्भू आरी और ये देखें जरा बहुत अच्छा सा ये उपर से आपने क्या सुनाओं कैसी है हाँ आज तो बढ़े थे कपड़ी पहने में प्यारी लाग नहीं है क्या करो आज एठक ड्रेस पहना वे प्यारी लाग नहीं है थैंक यू जी आपने तुम इना खून बढ़ा दिया ये बोलके आपके स्वाल के जवाब दूंगे जी आप रोड पिस्ता काजू बदाम मेवा नारियल मेवा ये क्या मेवा ये नाम कोशा है अच्छा ठीक है नोट कर दिया है जवाब तंग कर रही हूं ऐसे ही आच्छे चलिए ब्रेक की तरफ चलना है ब्रेक से आएंगे तो जट पट इसको मैं सौटे करके रेडी कर दूंगी ऐसे है कि ये जो है ना इस तरह के मिलते हैं आपको इसको बॉल करना होता है साइज जो है ना इनकी ये साइज यहां से काटनी होती है यहां से काटनी होती है और फिर पूरा छीलना होता है बस ये छीलते हैं हम और आपको दिखाते और फिर हम लेते हैं ब्रेक और कहीं मत जाईएगा और इंज बार्स भी हमें निकालने हैं और इस इंगारी की सबजी आपको दिखानी है तो स्टे ट्यून्ड अगर दिखेंजी तेल थोड़ा सा लीजेगा बहुत थोड़ासा उसमें आप वह करण मजये तेल तो राई दाना डाल दीज़ेगा मसड़स फिर इसमें आप करी पता शामिल कर दीजियीगा थोड़ासा कर काराने दीजिएगा उसके बाद आप उसमें नमक और अगर आपको वैसे ही नहीं खाना है तो इस तरहां खा लीजेगा स्नाक के तौर पर मैं तो काती हूं इसको सर्दियो मैं मुझे बहुत पसंद है कुछ चीजे बच्पन की यादें आपको दिलाती है उसमें से सिंगहाडे एक चीज है जो इंटर में हमेशा मैं काती थी बच्पन में समाहो कि ऊस्वक्वक्स से कहने का शौक तो है बहुत सारी नई-ईचीजें कहाते थी और एक्सपरिमेंटस भी करती थी अलिजियो बच्चे नहीं कहते है झीटब के बच्चे नहीं खाते है आज के बच्चे हικά तरृट बच्चे की कहते है झाती जोसे उसमें आपने बॉल किये हुए जिंगाडे डाल देने हैं और फिर बस सौटे कर दीजिए एंड़ाइब सेट कि असनेक के तौर पर खाई एसाइड डिश के तौर पर सर्फ करिये कि फुल डन करिएगा ठीक है बॉल करें तो फुल बॉल कर दीजेगा और फिर चखेगा भी काटते वक थोड़ा थोड़ा कभी कबार खराब निकलते हैं बस यह इतना असान था अच्छा जब तक यह हो रहा है और इंज बार्स देख लीजिए अबन में से में निकाला है और टी बहुत गरा में को तीन-चार घंटे आपने ठंडा करना है ठंडा करके फिर बार्स या स्क्वेर में आपने इसको काटना है और यह क्यूं नहीं निकल रही इसमें से चीनी को यह और चनी है के बच्छों और यहां है इसमें डालते हैं, इस तरहां कैस्टर शुगर या आइसिंग शुगर आप इस पर छिरक दीजिए, बारीक बिल्कुल चीनी हो तो आइसिंग ही लीजिएगा, और फिर इसके क्यूब स्क्वेर्स निकाल के आप किसी प्लैटर पर रख दीजिएगा, ताइस इट, टेबल ज़ है, उसके साथ-साथ, आज जो मैंने नो-bake pineapple cheese cake बनाया है, वो glasses में है, और अभी ये orange bars बने हैं, और अभी ये सिंगारे हम कर रहे हैं, सौटे, अच्छी तरहां, नमक, मिर्च, हल्दी, कड़ी पत्ता, राइदाना, सब में लग जाए, तो आप निकाल दीजिए और सर्व क के तोर पर खा सकते हैं, side dish के तोर पर सर्व कर दीजिए, कोई पानी शानी नहीं डालिएगा, water chestnuts, singhaare, जो काले काले आपको ठेलों पर नजर आते हैं, वो लाइएगा, और बॉल करिएगा, और खाईएगा, बाज वक्त वो बॉल मिलते हैं, तो पूछ लीजिएगा, दु अगर आपको जीतना है, इनेक्स की तरफ सी डिलक्स केटल, तो जल्दी से 8881 पर हमें बताइए, ड्राइफरूट के नाम, मसाला एवडी लिखेगा, अपना नाम, शेहर का नाम, NIC कार्ड नमबर जरूर लिखेगा, और मैं आपको याद दिलाती चलूं कि 10th को, December 10th को हमारे साथ लंच खाना चाहते हैं, और ये मज़दार सी बहुत सारी रेसिपीज हमसे सीखना चाहते हैं, तो जल्दी से अपने आपको रेजिस्टर कराइए, नमबर हमारे चल रहे हैं, और आईए हमसे मुलाकात कीजिए, इसलामबाद में, सिंगारे की सबजी, ठीक है, ल प्लाटर पे रख देंगे हम, उसको भी ठीक है, तो होफफुली थोड़ा सा थंडा हो जाए, और इसी तरह फिर आप भी सर्फ करिएगा, पूरे साल औरेंजिस नहीं मिलते हैं, तो जूस जो टिन में, या टेट्रा पैक से मिलता है, उससे भी बना सकते हैं, फ्रेश औरें को वो आता है, और भी बहुत सारी चीजें हमने प्लान किया, आप देखेंगे मौर अफ मी ऑन दे स्क्रीन, रीकाब की तरफ चलते हैं, और मैं ये जरा निकालने की कोशिश करूंगी, आप लोग कहीं मत जाएगा, स्टे टून्द, नो बेक पाइनेपल चीज केक, अच्जा, बिस्किट क्रम्स एक कप, पिगला मक्षन पांच खाने की चमचे, कास्टे शूगर एक चौथाई कप, फिलिंग के लिए, क्रीम चीज, सोला होंस, सार क्रीम एक चौथाई कप, कास्टे शूगर एक कप, नमक एक चौथाई चाय का चमचा, जलाटेन एक खाने का चमचा, दूद एक चौथाई कप, क्रेश्ट पाइनपल एक कप, वनिला एसंस एक चाय का चमचा, क्रीम एक कप, भुना खोपरा एक तरकीब तरकीब मक्षन फिटकर मेड़ा चीनी और नमक मिला दें फिर इसे 13 बाइ 9 इंच के पैन में डालके प्रेस करें और क्रस्ट तयार कर लें अब इसे गर्म अवन में 160 डिग्री सेंटीग्रेट पर 18 मिनट बेक कर लें ब्लेंडर में फिलिंग के तमाम अज़ा डाल के ब्लेंट करें पिर हॉट क्रस्ट पर फिलिंग डाल कर दुबारा पीस से 23 मिनट बेक कर लें आखिर में ठंडा करके आइसिंग शुगर छिड़कें और बार्स में काटके सर्फ कर दें सिंगाडे की सबजी और पानी में सिंगाडों को पकाएं के वो तीन चौथाए पक जाएं अब इन्हें चील कर चोटे टुटे कर लें गर्म तेल में राई डाल के करकडा लें अब कड़ी पत्ते और पके हुए सिंगाडे डाल कर पकाएं पिसी काले मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक डाल के 5 मिनट फ्राइ करें और चावल के साथ सर्फ कर दें अच्छा अब मेरे पास हाथ में ये थोड़े से मिल्कीज के वाइट चोकलेट ड्रॉप्स हैं ये मैंने कहा था ना कि मैं इसके उपर डालूँगी सो इसी तरह आप भी इसको सजाईएगा डाक चोकलेट के ड्रॉप्स भी हैं वाइट चोकलेट के भी हैं ठीक है और फिर आप इसको स्लाइसेज में कार के सर्फ करिएगा और बहुती मज़दार सी है सारी रेसिपी रेडी हैं अब आप देखिए कि जो मैंने आपको कहा था कि मैं निकाल शाहिद नहीं सकूंगी मगर ये मैंने ट्राय तो किया है पीसिज निकाल दिये हैं और इंज बार्स इसी तरह लेमन बार्स बनते हैं ठीक है और इसके उपर बहुत सारी आइसिंग शुगर आपने चेड़कनी है और ये पाइनापल का नो बेक चीसकेक है जिसके उपर मैंने पाइनापल चेरीज और उपर खोपरा जो टोस्ट किया था वो डाला है और ये कल की रेसिपी है आपल और आमन टार्ट और अब इने सिंग से आपको मुबारक को आपको जल्ड कांटाक किया जाएगा आप तक आपकी गिफ्ट पहुंचा दी जाएगी और इसी तरह आप हमारा साथ देते रहिएगा सारे हमारे शोज रिकॉर्डेड लाइव शोज देखिएगा और मुझे आप देखेंगे नेक्स्ट वीक अप अच्छा चलिए अब आप दीजिए मुझे और मेरी टीम को इजाज़त जाते जाते याद रहे के मसाला है तो खाने में हैं मज़ा कुदा अफिर अच्त्क्र acquired अच्छाश पांपू लाइग अच्ब करें हैं अच्छाश तो खाने में धनगे में हैं क्वक मुट्वाद्धं तक भीश देखेंख खाने में हाला हैosium झाल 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 झाल